Hello student, I am NAZMA BANO. आज का हमारा सब्जेक्ट है EL210 और हम एक प्रोग्राम लिखने वाले हैं to find largest element in an array. So हमारा इनपुट होना चाहिए एक एरे, उसके एलिमेंट्स हमको इनपुट करने हैं और जो आउटपुट आना चाहिए वो उन एलिमेंट्स में से जो सबसे बड़ा एलिमेंट है, सबसे लार्जेस्ट एलिमेंट है, वो हमारा आउटपुट आना चाहिए। अब इसका हमें लॉजिक देखना होगा कि हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं एक एरे में लार्जेस्ट एलिमेंट। तो सपोज़ हमारे पास टेन एलिमेंट है एरे में, तो हम क्या मानते हैं कि पहला एलिमेंट हम मान लेते हैं कि वो सबसे बड़ा है। आफ्टर दैट हम उसको सेकंड एलिमेंट से कंपेयर कराते हैं। अगर वो सेकंड एलिमेंट उससे बड़ा निकलता है तो अब हम सेकंड को हमारा बड़ा नंबर हो जाएगा, सेकंड लार्जेस्ट हो जाएगा। अब उस सेकंड नंबर को हमें थर्ड से कंपेयर कराना है। अगर थर्ड नंबर हमारा उससे छोटा निकलता है तो कुछ चेंज नहीं होगा, हमारा लार्जेस्ट सेकंड नंबर ही रहेगा। लेकिन अगर थर्ड भी सेकंड से बड़ा है तो हम थर्ड को लार्जेस्ट बना देंगे। तो हम हमारे स्टेप्स कुछ ऐसे होंगे कि पहले हमने फर्स्ट एलिमेंट को सेट कर दिया एज अ लार्जेस्ट, उसके बाद हर एलिमेंट से हम कंपेयर करा रहे हैं लार्जेस्ट को। अगर एलिमेंट ग्रेटर देन लार्जेस्ट है तो फिर उस एलिमेंट को हम लार्जेस्ट बनाते जा रहे हैं। अब इसका एग्जाम्पल देखिए आप, यहाँ पे एक एरे है, इसमें टेन एलिमेंट्स हैं। तो हमने शुरुआत में लार्जेस्ट जो माना वो माना ए ज़ीरो को, यानी कि ये फर्स्ट एलिमेंट जो बारह है इसको हमने लार्जेस्ट एलिमेंट माना है। अब हमने बचे हुए जो ए वन से लेके ए नाइन तक के एलिमेंट हैं उनसे इसको कंपेयर कराएँगे। तो पहली बार हम ए वन को कंपेयर कराएँगे लार्जेस्ट से। तो ए वन है हमारा यहाँ पे तेईस और लार्जेस्ट है हमारा बारह। तो क्योंकि तेईस बारह से ज़्यादा है तो अब हमारा लार्जेस्ट हो जाएगा तेईस। उसके बाद जब आई इक्वल्स टू टू के लिए करेंगे तो हमारा ए टू है फोर्टी फाइव एंड लार्जेस्ट है हमारा तेईस। तो अब फोर्टी फाइव बड़ा है तो हमारा लार्जेस्ट हो जाएगा forty five. After that A three के लिए ए थ्री है हमारे यहाँ पे सिक्सटी सेवन और लार्जेस्ट था फोर्टी फाइव, तो ये भी सिक्सटी सेवन भी बड़ा है फोर्टी फाइव से, तो लार्जेस्ट अपडेट हो जाएगा सिक्सटी सेवन हो जाएगा। आफ्टर दैट ए फोर के लिए ए फोर है हमारा एट्टी सेवन, एट्टी सेवन भी सिक्सटी सेवन से बड़ा है, सो लार्जेस्ट अब एट्टी सेवन हो जाएगा। आफ्टर दैट ए फाइव पे जो वैल्यू स्टोर्ड है वो है फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर एटी सेवन से छोटा है, सो अब कोई चेंज नहीं होगा, जो लार्जेस्ट हमारा एटी सेवन था वो एटी सेवन ही रहेगा।
ए सिक्स के लिए जब हम चेक करेंगे तो ए सिक्स पे जो वैल्यू स्टोर्ड है वो है नाइन्टी, लार्जेस्ट था हमारा एट्टी सेवन। अब इसको एट्टी सेवन से बड़ा नंबर मिल गया है तो अब ये लार्जेस्ट बना देगा नाइन्टी को। आफ्टर that seven, eight और नाइन पे स्टोर्ड है thirty two, forty three and thirty one. ये तीनों ही नाइन्टी से छोटे हैं तो कोई चेंजेस नहीं होंगे और जो लास्ट में हमारा लार्जेस्ट रहेगा वो नाइन्टी ही रहेगा। अब हम इसका प्रोग्राम लिखना शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम हेडर फाइल्स इंक्लूड करते हैं अपने प्रोग्राम में। तो मैंने यहाँ पर S T D I O dot H and conio dot H header files include कर दिए हैं। आफ्टर that void main, और उसके बाद हमें एरे डिक्लेयर करना होगा। तो हमने ए टेन, टेन वैल्यूज़ के लिए एरे डिक्लेयर किया है। आफ्टर that एक वेरिएबल हमको चाहिए जिसमें हमें लार्जेस्ट नंबर रखना है, तो हमने एक वेरिएबल लिया है लार्जेस्ट नाम का। आई हमारा कंट्रोल वेरिएबल है, तो हमने तीन वेरिएबल्स यहाँ डिक्लेयर किए। After that clear screen, screen clear करने के लिए फिर यूज़र को मैसेज दिया है कि enter values of array elements, जिससे कि हमें जो टेन साइज़ का हमने एरे डिक्लेयर किया है उसमें हम यूज़र से वैल्यूज़ ले सकें। उसके बाद हमें जब भी एरे में वैल्यूज़ इनपुट करानी होती हैं तो हम एक फॉर लूप लगाते हैं एरे के आई इक्वल्स टू ज़ीरो से लेके एरे के साइज़ माइनस वन तक। तो हम फॉर लूप लगाएंगे आई इक्वल्स टू ज़ीरो से लेके I less than equals to nine तक और स्कैनएफ कराएंगे एड्रेस ऑफ ए आई। इन दो स्टेटमेंट से हमने एरे में वैल्यूज़ इनपुट करा ली हैं। तो यहाँ तक हमारा इनपुट का काम फिनिश हो गया है। अब हमें अपना लॉजिक लगाना है। तो लॉजिक है कि फर्स्ट एलिमेंट को हमें आ, मानना है कि वो लार्जेस्ट है, तो हमने लिखा है largest equals to A zero, यानी जो एरे का फर्स्ट एलिमेंट है उसको हमने मान लिया कि वो अभी लार्जेस्ट है। अब हमें रिमेनिंग एलिमेंट से उसको कंपेयर कराना है, तो हमने लूप लगाया आई इक्वल्स टू वन से, वन से लेके नाइन तक, और if condition लगाई है कि इफ़ जो हमारा ए आई है यानी जो नंबर है वो अगर ग्रेटर देन है लार्जेस्ट से, कि जो अभी फ़िलहाल लार्जेस्ट है वो जो एलिमेंट जिससे कंपेयर करा रहे हैं उससे छोटा निकलता है, तो अब हम उस एलिमेंट को लार्जेस्ट बनाने वाले हैं। तो हमने यहाँ पे देखिए दो स्टेटमेंट लिखे हैं, अगर ए आई बड़ा होगा लार्जेस्ट से तो अब हमारा लार्जेस्ट ए आई हो जाए, यानी अगर ए वन था वो ए ज़ीरो से बड़ा निकलता है तो अब हमारा लार्जेस्ट ए वन हो जाएगा।
तो इससे हमारा जब ये पूरा लूप चलेगा वन से लेके नाइन तक तो लास्ट में हमें लार्जेस्ट के अंदर जो एलिमेंट सबसे बड़ा होगा, वो वैल्यू स्टोर रहेगी एरे की। तो हम उसको प्रिंट करा देंगे largest element equals to percentage D comma largest variable की जो वैल्यू है तो लार्जेस्ट लिख दिया है। After that get C H and program close closing braces अब हम इसका आउटपुट देखते हैं। तो आउटपुट में मैं यहाँ पे टेन एलिमेंट्स मुझे इनपुट करने हैं। तो मैंने टेन एलिमेंट्स इनपुट कर दिए हैं। अगर आप देखें तो इसमें जो आ, सबसे बड़ा नंबर है वो मैंने नाइन्टी इनपुट किया है और यहाँ पे आउटपुट में वो शो हो गया largest element equals to ninety.